Dear students, welcome in our channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं class twelfth subject biology chapter number eighth human health and disease के बारे में। यहाँ पर हम सीखने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम के लिए आईएमपी है। तो आइए सीखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how is the cancerous cells different from a normal cell. क्या पूछा गया है क्वेश्चन में कि जो कैंसर के सेल्स है वो नॉर्मल सेल्स से किस टाइप से डिफरेंट है। तो यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज़ दे रखी है, जैसे कि फर्स्ट जो प्रॉपर्टी दी है इसमें क्या कहा है, loosen the property of contact inhibition. जो कैंसर की सेल्स होती है ये अपनी इनिबिशन की जो प्रॉपर्टी है, कॉन्टैक्ट इनिबिशन की जो प्रॉपर्टी है उसको ये खो देती है। यानी कि अगर एक बार इनमें सेल डिवीज़न स्टार्ट हो जाता है तो वो स्टॉप ही नहीं होता है, और फिर सेल डिवीज़न जब होता रहता है बार-बार सेल्स के अंदर, तो जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा नंबर में बढ़ जाती है और एक ट्यूमर का फॉर्म ले लेती है, और इसे हम कहते हैं कि कैंसर की गांठ है या फिर कैंसर का ये ट्यूमर है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट में कहा है continuous to growth and division. लगातार ये जो सेल्स है वो साइज में बढ़ती रहती है और डिवाइड भी होती रहती है, जिससे कि ये बॉडी के अदर पार्ट्स में भी फैल सकती है। थर्ड पॉइंट यहाँ पर कहा है produces masses of cell called tumour. जो सेल है उनके पास एक मास आ जाता है, यानी कि एक वेट आ जाता है, और उसे हम कहते हैं कि ये क्या है, यहाँ पर एक ट्यूमर है, यानी कि जो सेल है वो ट्यूमर का फॉर्म यहाँ पर ले लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में यहाँ पर क्या कहा है, सेकंड क्वेश्चन है इस वीडियो का ये हमारा, in which way has the study of biology help us to control the infectious disease. यानी कि ऐसी डिसीज जो संक्रामक होती है, यानी कि इन्फेक्टियस होती है, उनको हम किस टाइप से कंट्रोल कर सकते हैं, और ये जो कंट्रोल करने का तरीका है इसमें जो बायोलॉजी सब्जेक्ट है या जो बायोलॉजी साइंस की ब्रांच है ये किस टाइप से हमारी हेल्प करता है। तो यहाँ पर देखते हैं हम, पॉइंट वाइज दे रखा है। Study of the biology help us to diagnose the pathogens of in the following ways. जो बायोलॉजी है वो हमारी किस टाइप से हेल्प करती है, तो हमें पैथोजन को डायग्नोज करने में हेल्प करती है। यानी कि कोई भी डिसीज किस पैथोजन के कारण फैल रही है, पैथोजन यानी कि यहाँ पर बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म से है, ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स है जो कि किसी न किसी टाइप के डिसीज़ को फैलाते हैं और इनको हम पैथोजन बोलते हैं, ठीक है। तो बायोलॉजी क्या करते हैं यहाँ पर पैथो, ये जो पैथोजन होता है ना, इसको पहचानने में हेल्प करवाती है, यानी कि पैथोजन के डायग्नोसिस में हेल्प करवाती है। जो व्यक्ति बायोलॉजी पढ़ता है वो इजीली कुछ सिम्टम्स देख के किसी डिसीज़ को पहचान पाता है कि ये डिसीज़ किसके कारण है, इसका जो पैथोजन है वो क्या है और इस पैथोजन को किस टाइप से कंट्रोल किया जा सकता है। जैसे जो भी व्यक्ति डॉक्टर बनते हैं, जैसे ह्यूमन के डॉक्टर है या एनिमल के डॉक्टर है, तो ये लोग कहीं ना कहीं इन्होंने अपने पास्ट टाइम में बायोलॉजी सब्जेक्ट को पढ़ा है, तभी तो ये पहचान पाते हैं कि जो डिसीज़ है वो किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म या किस पैथोजन के कारण हो रही है और इसका हम प्रिवेंशन किस टाइप से कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं पॉइंट वाइज क्या कहा है। फर्स्ट पॉइंट में यहाँ पर कहा है the life cycle of many pathogens study. जो बायोलॉजी है इसकी हेल्प से हम बहुत सारे जो पैथोजन है इनकी लाइफ साइकिल को स्टडी कर पाते हैं और अगर स्टडी कर लेते हैं तो हम इस इनकी जो लाइफ साइकिल है उसको अगर कंप्लीट नहीं होने दें तो इनका हम इनिबिशन कर सकते हैं, यानी कि पैथोजन की जो ग्रोथ हो रही है उसे हम रोक सकते हैं और डिसीज से बच सकते हैं। सेकेंड पॉइंट में कहा है alternate and reservoir host are known. कुछ डिसीज़ ऐसी होती है जो दो या दो से अधिक टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के कारण होती है, तो उनको भी हम यहाँ पर पहचान पाते हैं। इसके अलावा कुछ डिसीज़ के जो पैथोजेंस है वो दो या दो से अधिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर या डिफरेंट टाइप के एनिमल या फिर ह्यूमन बीइंग के अंदर रहते हैं, यानी कि ह्यूमन बीइंग क्या है पैथोजन के लिए एक होस्ट है, एक ऐसा घर है जिसमें कि वो इजीली डेवलप कर पाते हैं पैथोजेंस अपने आप को। तो यहाँ पर हम बायोलॉजी की हेल्प से जो भी होस्ट होते हैं ना ये पैथोजेंस के, उनको हम पहचान पाते हैं और कोई अगर अल्टरनेटिव होस्ट है तो उसे भी हम पहचान सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल अगर देखें हम मलेरिया का यहाँ पर एग्जाम्पल लें तो मलेरिया का जो प्रोटोजोआ है वो अपना लाइफ साइकिल दो फेजेस में कंप्लीट करता है। इसका वन जो फेज़ है वो जो मॉस्किटो होता है उसकी बॉडी के अंदर कंप्लीट होता है और वन या फिर यूँ कहे कि हाफ जो साइकिल है वो ह्यूमन बीइंग के अंदर कंप्लीट होता है। यानी कि जो मलेरिया का पैरासाइट है वो अपना लाइफ साइकिल दो छोटे-छोटे साइकिल या यूँ कहे कि दो हाफ साइकिल में कंप्लीट करता है। एक जो हाफ साइकिल है वो मॉस्किटो के अंदर होता है और दूसरा ह्यूमन बीइंग के अंदर होता है। यानी कि जो मलेरिया का प्रोटोजोआ है इसके लिए अल्टरनेटिव और रिजर्वायर होस्ट जो है वो ह्यूमन बीइंग एंड मॉस्किटो है, ठीक है। यानी कि जो मलेरिया का प्रोटोजोआ है वो ह्यूमन बीइंग के अंदर भी जीवित रह पाता है और जो मलेरिया का मच्छर है जिसको हम फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो बोलते हैं उसके अंदर भी ये अपने आप को जीवित रख पाता है। तो ये क्या है, यहाँ पर इनके अल्टरनेटिव होस्ट हो गए। थर्ड पॉइंट में क्या कहा है, the mechanism of transmission of disease is known. अगर व्यक्ति बायोलॉजी पढ़ा हुआ है तो उसे पता रहेगा कि कौन सी डिसीज़ किस टाइप से ट्रांसमिट होती है और उसे हम किस टाइप से रोक सकते हैं, तो व्यक्ति उसे रोक पाएगा। इसलिए भी यहाँ पर इस टाइप से बायोलॉजी हमारी हेल्प करती है। फोर्थ पॉइंट में कहा है the protective measures are suggest against disease and pathogen based and above studied. ऊपर के जो हमने ये कुछ पॉइंट्स पढ़े इनकी हेल्प से हम कुछ ऐसे तरीके अपना सकते हैं जिससे कि ये जो पैथोजेंस है ये डिसीज़ ना कर पाए और इनकी जो ग्रोथ वगैरह है वो रुक जाए। फिफ्थ पॉइंट में कहा है यहाँ पर suitable medicine against infectious disease are suggested. अगर व्यक्ति बायोलॉजी पढ़ा हुआ है, जैसे डॉक्टर है उसने बायोलॉजी पढ़ी है, तो कौन सी डिसीज़ में कौन सी मेडिसिन वर्क करेगी ये डॉक्टर को अच्छे से पता होता है। यानी कि कौन सी मेडिसिन बॉडी के किस ऑर्गन को अफेक्ट करती है, उसके क्या फंक्शन होते हैं, ये सब चीज़ें डॉक्टर को अच्छे से पता होती है। तभी तो वो हमें हर एक डिसीज़ के लिए <clears throat> या यूँ कहें अलग-अलग टाइप की जो डिसीज़ है उनके लिए अलग-अलग टाइप की मेडिसिन से राइट करके देता है, है ना, और वो हम स्टोर से परचेस करते हैं। सिक्स पॉइंट में क्या कहा है, the preparation of vaccine against many pathogens also entitled the use and study of biology. The preparation of vaccine against many pathogen also entitled the use and study of biology, यानी कि बहुत सारी वैक्सीन्स बायोलॉजी की हेल्प से आज प्रिपेयर की जा चुकी है और जिनकी हेल्प से हम बहुत सारी डिसीज़ को भी आज प्रिवेंट कर पाए हैं। <clears throat> जैसा आपने देखा होगा पोलियो की जो वैक्सीन है वो पोलियो डिसीज़ को होने से रोकती है, है ना। ऐसे डीपीटी की जो वैक्सीन है वो, अ, डीपीटी से रिलेटेड जो भी डिसीज़ होती है उनको रोकने में हेल्प करती है। तो ऐसे बहुत सारी वैक्सीन्स आ गई है आजकल जो बहुत सारी बीमारियों के लिए लगाई जाती है, बच्चों को स्टार्टिंग में ही लगा दी जाती है जिससे कि वो इन फ्यूचर ये डिसीज़ के या ये डिसीज़ के जो भी पैथोजेंस है इनके कांटेक्ट में आए ना तो उसको इस टाइप की डिसीज़ ना हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, how does the transmission of each of the following disease takes place. यहाँ पर कुछ डिसीज दे रखी है और पूछा है कि ये डिसीज किस टाइप से फैलती है। तो देखते हैं हम इनको यहाँ पर क्या कहा है। फर्स्ट डिसीज़ है यहाँ पर अमोइबियासिस। जो अमोइबियासिस डिसीज़ है ये through faecal and oral route के थ्रू फैलती है, यानी कि इसमें एनिमल का जो मुंह है वो आसपास से थोड़ा स्वेलिंग कर जाता है, यानी पिंपल्स आ जाते हैं बड़े-बड़े। तो ये क्या है, अमोइबियासिस डिसीज़ है, यानी कि अमीबा के थ्रू होती है। नेक्स्ट है मलेरिया जो डिसीज़ है वो फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो के बाइट करने से होती है। ऐसे ही जो एस्केरियासिस डिसीज़ है ये कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, यानी कि जो बासी या ख़राब खाना होता है या ख़राब पानी है उसको पीने से होती है। ऐसे न्यूमोनिया जो डिसीज़ है इसमें droplets from the sputum of the patients, यानी कि जो न्यूमोनिया है इस, इस डिसीज़ के अंदर क्या होता है, जिस भी पर्सन को ये डिसीज़ होती है उसके जो लंग्स होते हैं उसमें काफ़ी सारा कफ जमा हो जाता है और उसे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है एंड साथ ही ड्रॉपलेट्स हो जाते हैं स्प्यूटम पर। अब नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पर, what measures would you take to prevent the water borne disease. ऐसे डिसीज जो कि वाटर के कारण होती है उनको हम किस टाइप से प्रिवेंट कर सकते हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है। ठीक है, तो बहुत ही इजी है, हम घर में ये सब चीज़ें करते ही रहते हैं जिससे कि वाटर से रिलेटेड डिसीज़ ना हो। जैसे बर्तन वगैरह को साफ़ करके डेली पानी भरना उसके अंदर, या छान के हम पानी को भरते हैं किसी भी मटके या कंटेनर के अंदर। तो ये क्या है, ये हम क्यों करते हैं ऐसा, ताकि वाटर से रिलेटेड जो भी डिसीज़ है वो ना हो। देखते हैं इसके अकॉर्डिंग क्या कहा है यहाँ पर। फर्स्ट पॉइंट में कहा है drinking water should be clean from clean free from contamination, this could be achieved. यानी कि जो पानी हम पीते हैं वो ऐसा होना चाहिए जिसमें कि किसी भी टाइप के छोटे मोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह नहीं होना चाहिए या किसी टाइप की इम्प्योरिटीज़ नहीं होना चाहिए। This could be achieved by the filtration. और इसे हम कैसे अचीव कर सकते हैं, यानी कि इस टाइप का जो क्लीन एंड नीट जो वाटर रहता है उसे हम किस टाइप से अचीव कर सकते हैं, तो बाय फिल्ट्रेशन। अगर कुछ बड़े-बड़े पार्टिकल्स है तो हम छान के अलग कर सकते हैं वाटर के अंदर। बॉइलिंग करके, यानी छोटे-मोटे अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो हम वाटर को अगर बॉईल कर लें तो उसके अंदर के जो भी छोटे-मोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है ये किल हो जाएंगे।
साथ ही सेडिमेंटेशन प्रोसेस, यानी कि अगर कुछ डस्ट वगैरह के या फिर मिट्टी के पार्टिकल्स है वाटर के अंदर, तो हम वाटर को कुछ टाइम के लिए रख देते हैं, जिससे कि बड़े बड़े या छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं मिट्टी के वो सेडिमेंट हो जाते हैं, यानी कि नीचे आके बैठ जाते हैं। केमिकल ट्रीटमेंट कर देते हैं वाटर का, यानी कि उसमें कुछ क्लोरीन या कुछ अदर टाइप की मेडिसिन मिला देते हैं, जिससे कि वाटर प्योर हो जाता है। सेकेंड पॉइंट में कहा है वाटर रिजर्वायर्स या resources should be periodically decontaminated या डिसइंफेक्टेड, यानी कि जिस भी बर्तन में हम पानी भरते हैं, पीने योग्य पानी जहाँ पर भी भरा जाता है, फिल किया जाता है, वो बर्तन को हमें बार-बार टाइम टू टाइम साफ़ करते रहना चाहिए। दो चार दिन के अंदर ही बार-बार हमें पीरियडिकली बड़े जो बर्तन होते हैं जिनके अंदर आप पानी भरते हो उनको हमें साफ़ करते रहना चाहिए। थर्ड पॉइंट में कहा है यहाँ पर water should not be allowed to stand for long to becomes breeding pools, यानी कि वाटर को ज़्यादा लंबे समय तक हमें कहीं पर भी भर के नहीं रखना चाहिए, जिससे कि उसमें डिफरेंट टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसमें डेवलप हो और डिसीज़ का कारण बने। फोर्थ पॉइंट में कहा है standard standards practice of hygiene should be strictly maintain in public caterings. Public caterings जो होती है वहाँ पर स्टैंडर्ड टाइप के हाइजीन प्रैक्टिसेस को अपनाना चाहिए, यानी कि अच्छे से वहाँ पर साफ सफाई रखना चाहिए जिससे कि डिसीज़ स्प्रेड ना हो। तो ये थे हमारे इस वीडियो के यहाँ पर four important questions. I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से अंडरस्टैंड हुए होंगे। And thank you so much for watching this video. Thank you.